Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS. तो यहाँ हम कंटिन्यू करते हुए अपनी second arc की sixth report को लेकर आए हैं आपके लिए local governance. तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करे बिना कहीं मत जाइएगा ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहेंगी। तो ये part 1 है, देखिए साफ सीधी बात, क्योंकि भैया है बहुत लंबी रिपोर्ट, तो भाई यहाँ पे पहले सबसे पहले कवर करेंगे हम part 1। तो आइए शुरुआत करते हैं, दो ही पार्ट निकलेंगे, दो ही पार्ट में कंप्लीट कर लेंगे इसको। चलिए बात करते हैं सबसे पहले इंट्रोडक्शन के बारे में, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के बारे में बताएंगे कैसे एवोल्यूशन हुआ इसका, कैसे ग्रोथ हुई। तो देखिए लोकल सेल्फ गवर्नमेंट बताएं तो ये क्या होता है, ये पावर जब देती है, अ, बड़ी से बड़ी अथॉरिटी, सेंट्रल गवर्नमेंट मान लीजिए, सबसे नीचे तक के लिए पावर, ग्रास रूट लेवल पे जब पावर आती है, है ना, लोवेस्ट लेवल पे पावर आती है पॉलिटिकल ऑर्डर में, तो ये एक डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन का पार्ट है। सेंट्रलाइजेशन मतलब एक जगह से जब सारा बंदा पूरे हर जगह को रूल करे, डिसेंट्रलाइजेशन मतलब सबके पास कुछ पावर है, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट है, ये स्टेट गवर्नमेंट है, उसके बाद ये आपकी लोकल गवर्नमेंट आ गई जो आपकी विलेज विलेज साइड की चीज़ें देखेगी, है ना। तो हमारे भारत में लोकल गवर्नमेंट आप जानते ही हैं कब से शुरुआत है। अगर हम यहाँ पे बात करें तो पंचायती राज जो है ये तभी से है जब हम ऋग्वेद पढ़ा करते थे, तो उसमें ऋग्वेद भी आप देखो, एशियंट हिस्ट्री की सीरीज पढ़ो तो उसमें आपको सभा वगैरह का नाम सुनने को मिलेगा, समिति वगैरह का नाम सुनने को मिलेगा। तो यही चीज़ यहाँ पे भी है। तो लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो है ये आपके पंचायती राज, अ, सेल्फ सफिशिएंट और सेल्फ गवर्निंग विलेज से शुरू हुआ, आत्मनिर्भर जो गांव होते थे। और जो सेल्फ गवर्नमेंट के लोकल सेल्फ गवर्नमेंट है हमारे इंडिया में प्री हिस्टोरिक पीरियड में अगर मैं बताऊं तो, तो बहुत सारे, बहुत सारे आपके, अ, एशियंट में जो काम हुए हैं उस समय वो दिखाते हैं कि विलेज गवर्नमेंट जो है वो उस समय हुआ करती थी, और बट इस तरह की नहीं होती थी, है ना, इस तरह की नहीं होती थी, बट थोड़ी अलग तरह की हुआ करती थी। तो हमने यहाँ पे ये बात भी कर ली। अब सीधे मुद्दे पे आते हैं, यहाँ पे हम बात करेंगे समरी, क्या चैलेंजेस हैं, क्या रिकमेंडेशंस दी गई। तो चैलेंजेस तो देखो भैया ऐसे ही समझ लेंगे कि जो रिकमेंडेशंस दी गई हैं इसका मतलब है कि वो चीज़ पूरी नहीं हो रही है, तो उसका क्वेश्चन फॉर्म में अगर देख लो तो भाई वो चैलेंज निकल आएगा। सपोज करो कि विलेज से लेके मंडी तक के लिए ट्रांसपोर्ट चलाने की रिकमेंडेशन दी गई है, है ना, तो इसका मतलब ऑब्वियस सी बात है कि चैलेंज क्या है कि यहाँ से यहाँ तक ट्रांसपोर्ट अभी नहीं है, समझ रहे हैं। चलिए अब बात करेंगे यहाँ पे, सबसे पहले बात करेंगे टॉपिक है प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी का। मतलब इसमें सीधा सीधा क्या होता है कि जो प्रॉब्लम है वो सबसे मोस्ट इमीडिएट लेवल जो होता है वो सॉल्व करता है जो उसे सॉल्व कर सकता है, ठीक है। तो आर्टिकल है ना, पॉलिटिकल ऑर्डर की बात है ये, आर्टिकल 243 जी कहा गया है इसको अमेंड करा जाए, ठीक है, इसको इसमें कुछ चेंजेस लाए जाएं और चेंजेस कुछ इस तरह से हों कि जो प्रोविजंस वगैरह इस मतलब subject to the provision of this constitution है ना। जो लेजिस्लेचर है स्टेट का, है ना, ये लॉ के माध्यम से पंचायत को, है ना, अप्रोप्रिएट लेवल पे कुछ पावर दे, अथॉरिटी दे, जो कि ज़रूरी है उनके लिए काम करने के लिए एक इंस्टीट्यूशन के तौर पे सेल्फ गवर्नमेंट की, ठीक है। सारे फंक्शंस वगैरह उस तरह से दिए जाएँ, लोकल लेवल पे दिए जाएँ, जिसमें आपका ये भी हो जो सारे मैटर्स आपके लिस्ट हैं इलेवेंथ शेड्यूल में, ठीक है। सीधी सीधी बात क्या कही गई है कि स्टेट जो है वो पंचायत को पावर्स वगैरह प्रोवाइड करे ताकि वो अपना काम, अपने फंक्शन कायदे से परफॉर्म कर सकें, ठीक है। इलेवेंथ शेड्यूल क्या कहता है? इलेवेंथ शेड्यूल कहता है powers, authority and responsibility of the panchayat, ठीक है। दूसरी बात ये कही गई है कि आर्टिकल नंबर 243 डब्ल्यू जो है उसको इसी तरह से अमेंड करें, है ना, और यहाँ पे local, sorry urban local bodies को भी एम्पावर इसी तरह से दी जाए। तो ये दो बात कही गई। फिर बात दूसरी आई strengthening of voice of local bodies. तो कैसे हम लोकल बॉडीज जो हैं, है ना, उनकी आवाज़ को कैसे हम मजबूत बना सकते हैं, है ना, कैसे हम ऊपर तक इनकी आवाज़ उठेंगे। तो देखो पार्लियामेंट बाय लॉ यहाँ पे प्रोवाइड करे कि कॉन्स्टिट्यूशन हो एक लेजिस्लेटिव काउंसिल का, जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है ना, मतलब समझिए ऐसे नहीं, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल होती है ना हर एक स्टेट में, उसमें क्या किया जाए, उसमें मेंबर्स वगैरह लोकल गवर्नमेंट के भी हों। तो ये बात कही गई है कि पार्लियामेंट एक लॉ लेकर आए जिसमें क्या हो, जब जब लोकल लेजिस्लेटिव काउंसिल बनेगी तो इसमें क्या होगा कि इसमें लोकल गवर्नमेंट के भी मेंबर्स का नाम आना चाहिए। तीसरी बात क्या है, स्ट्रक्चर ऑफ लोकल बॉडीज। कैसा हो स्ट्रक्चर की बात अगर हम करें तो आर्टिकल नंबर 243 बी का सब सेक्शन 1 जिनको अमेंड करने की जरूरत है, है ना, टू रीड एज फॉलोज, ठीक है। There shall be constituted in every state as the state legislature may by law provide panchayat at appropriate level in accordance with the provision in this part, ठीक है। इस पार्ट के हिसाब से क्या हो कि जैसा भी स्टेट गवर्नमेंट चाहे उस हिसाब से एक जो है स्टेट लेजिस्लेचर जो है वो लॉ के माध्यम से पंचायत को हर एक लेवल पे जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे जो है वो पंचायत को बनाए, ठीक है। उसके बाद क्या है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस हैं जो कि आपका रिजर्वेशन को लेके हैं, सीट्स के रिजर्वेशन को लेके हैं, जो आर्टिकल नंबर 243 डी में आता है, ठीक है, ये रिटेन करी जाए करंट फॉर्म में, जैसे हैं करंट फॉर्म में रहे, ताकि यहाँ पे जो है रिप्रेजेंटेशन, प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन हो पाए, जो कि अंडर प्रिविलेज सेक्शन है और औरतें हैं ना, जिनको अभी तक समझ लीजिए रिप्रेजेंटेशन नहीं मिली है, बेचारे बहुत पिछड़ पिछड़े लोग हैं, ठीक है, उनको रिप्रेजेंटेशन दी जाए, औरतों को रिप्रेजेंटेशन दी जाए। मेंबर्स जो कि पार्लियामेंट के हैं या तो स्टेट लेजिस्लेचर के हैं, है ना, ये मेंबर्स लोकल बॉडीज के नहीं बनेंगे, ठीक है, should not become members of local body, so that ना कि वहां के जो लोगों को है उसको अपॉर्चुनिटीज मिल सकें सही से। आर्टिकल 243 सी part 1 इसे भी रिटेन करा जाए, मतलब जैसा चल रहा है वैसा चलने देते हैं। यहाँ पे जो है डिस्ट्रिक्ट काउंसिल हो हर एक डिस्ट्रिक्ट में, जिसमें रिप्रेजेंटेशन जो हो दोनों ही अर्बन और रूरल एरियाज के हों। समझ में आई बात, आसान था। अब इलेक्टोरल प्रोसेस की बात करें तो जो डीलिमिटेशन का टास्क है या रिजर्वेशन का टास्क है कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, ये जो है वो स्टेट इलेक्शन कमीशन के हाथ में दे दिया जाए।
मतलब समझे, जो लिमिटेशन है ना, जो जो यहाँ पे जो है जो फिक्सेशन है या रिजर्वेशन जो है कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, ये स्टेट इलेक्शन कमिश्नर करे, कमीशन करेगी, ठीक है। दूसरी बात, जो रजिस्ट्रेशन है इलेक्टो इलेक्ट इलेक्टोर्स रूल 1960 का, ये अमेंड करा जाए ताकि यहाँ पे डिफाइन करें पार्ट को as a compact geographical unit के तौर पे। अगर हमें सबको मिला जुला के, मतलब अगर हमें ऐसा एक मिला जुला हुआ सेंसस डेटा चाहिए, इलेक्टोरल रोल्स चाहिए, तो जो बाउंड्रीज हैं of a part and enumeration block, ये सब आपस में, मतलब जो मतलब जो आपका बेसिक जो बिल्डिंग ब्लॉक है, है ना, और क्या कहते हैं जो पार्ट है, यहाँ पे एक दूसरे से कोइंसाइड करें। जो इलेक्शंस होंगे, है ना, इलेक्टेड मेंबर्स के डिस्ट्रिक्ट और मेट्रोपोलियन प्लानिंग कमेटीज के लिए, ये जो है वो भी स्टेट इलेक्शन कमीशन के हाथ में दे दिए जाएँ। उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशन हो, अगर कॉन्स्टिट्यूशन जो कि स्टेट इलेक्शन कमीशन को लेके है, तो यहाँ बात करते हैं जो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर है, है ना, इसको अपॉइंट कौन करे, अपॉइंट करे गवर्नर, और रिकमेंडेशन इसमें एक कॉलेजियम की हो जिसमें आपके चीफ मिनिस्टर हो, ठीक है, इसमें आपका स्पीकर हो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का, और लीडर हो ऑपोजिशन का लेजिस्लेटिव असेंबली में, ठीक है। तो इतने सारे लोग मिलके क्या करें, कॉलेजियम बनाए एक बढ़िया, और वो कॉलेजियम जो है वो अपॉइंट करेगी गवर्नर को। फिर क्या हो, एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म यहाँ पे क्रिएट करने की आवश्यकता है ताकि जो इलेक्शन कमीशन है इंडिया का, है ना, और स्टेट इलेक्शन कमीशन है, उन दोनों को एक साथ एक प्लेटफॉर्म पे लाया जा सके, दोनों मिलजुल के काम कर सकें, एक दूसरे के एक्सपीरियंस से सीखें और अपने जो रिसोर्सेज हैं वो आपस में शेयर करें, ठीक। उसके बाद correcting the urban rural imbalance in representation the legislative bodies. तो क्या बात क्या है कि जो अर्बन और रूरल इम्बैलेंस है, है ना, सही से रिप्रेजेंटेशन है नहीं दोनों का लेजिस्लेटिव बॉडीज में, तो ये करने की आवश्यकता है। इसके लिए कमीशन ने ये रिकमेंडेशन दी कि अगर हमें सही इलेक्टोरल इम्बैलेंस लेकर आना है, हमें बैलेंस बनाना है अगर अर्बन और रूरल पॉपुलेशन में, है ना, in the view of rapid urbanisation, है ना, तो एक एडजस्टमेंट जो है टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज का बहुत ज़रूरी है, लोकसभा के लिए भी और लेजिस्लेटिव असेंबली के लिए भी, ठीक है। स्टेट के अंदर ही जो है ये चीज़ हो हर एक सेंसस होने के बाद, और आर्टिकल नंबर 81 हो चाहे 82 हो, 170, 330 और 332 जो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल्स हैं, इनको यहाँ पे अमेंड करना ज़रूरी हो जाता है। उसके बाद नेक्स्ट है devolution of powers and responsibilities. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्लियर डिलिनेशन हो फंक्शंस का, हर एक लेवल पे हो लोकल गवर्नमेंट के, है ना, और जैसा भी ज़रूरी समझा जाए, यहाँ पे कोई भी एक बार का काम ना हो, है ना, एंड इसे जो है वो कॉन्टिन्यूसली करने की ज़रूरत है, है ना। लोकली वहाँ पे बहुत ज़रूरत चीज़ है कि हम लगातार चीज़ें करें, ठीक है, ऐसे सोशियो इकोनॉमिक प्रोग्राम वगैरह कायदे से चलाते रहें, ऑर्गेनाइजेशन को ठीक ठाक रिस्ट्रक्चर फिर से करें, है ना, और सब्जेक्ट मैटर लॉज वहाँ पे बनाते रहें। उसके बाद हर एक जो सब्जेक्ट मैटर लॉ होगा, ठीक है, मतलब जो भी यहाँ पे जो है, जो भी समय का मैटर चल रहा होगा उस हिसाब से जो भी लॉ होगा, है ना, जिसका फंक्शनल एलिमेंट है, जो समय काम कर रहा है, that are best attended to at local levels should have provision for appropriate devolution to such levels, neither in the law nor in the sub sorry either in the law और in the subordinate legislation. All the relevant union and state laws have to be reviewed urgently and suitably amended. मतलब सीधा सीधा ये है कि यहाँ जो भी लॉ चल रहा है वो प्रॉपर हर एक लेवल पे जो चल रहा है, ठीक है, वो यहाँ पे एक लॉ के अंदर हो, एक प्रॉपर उसका काम हो रहा हो, उसमें प्रोविजंस हो, और जितने भी ज़रूरी यूनियन और स्टेट के लॉज हैं इनको बार बार मतलब रिव्यू करा जाए अर्जेंटली, है ना, और जिस हिसाब से वहाँ पे सूटेबिलिटी है, ठीक है, जिस हिसाब से चीज़ें वहाँ डिमांड करी जा रही हैं, ठीक है, उस हिसाब से इनको इन लॉज को अमेंड भी करें। ये नहीं कि एक बार बना दिया बाकी छोड़ दिया गया, छोड़ो यार अब देखा जाएगा, ठीक है। जो नए लॉज बनाए जाएँ, है ना, तो ये यहाँ यहाँ बात कही गई है कि इसमें लोकल गवर्नमेंट का मेमोरेंडम भी ऐड करा जाए, ठीक है, मतलब चाहे वो फाइनेंशियल मेमोरेंडम हो या मेमोरेंडम ऑफ सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन के बेसिस पे हो। और इसमें क्या दिखाया जाए, इसमें इंडिकेट ये होगा कि whether any function to be attended to by local government are involve and if so whether this has been provided for in the law. मतलब इसका कि जो यहाँ पे क्या करा जाए कि जो एक नया लॉ जब बनाया जाए तो यहाँ पे ये बात कह रहे हैं कि इसमें लोकल गवर्नमेंट मेमोरेंडम भी डाला जाए, है ना, और उसमें ये बात हो कि कोई भी फंक्शन अगर जो लॉ बनाया जा रहा है नया वाला, उसमें लोकल गवर्नमेंट का कोई भी इशू या कोई भी चीज़ इन्वॉल्व है, ठीक है, तो इसमें उसको लेके लॉ बनाया गया है कि नहीं बनाया गया है, ठीक है, इस बात का ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा, framework law for local bodies, तो देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यहाँ पे ड्राफ्ट करे और प्लेस करे पार्लियामेंट के सामने एक फ्रेमवर्क लॉ लोकल गवर्नमेंट के लिए। जो फ्रेमवर्क लॉ हो इसे इनैक्ट करा जाए under article 252 of the constitution, ठीक है, और ये आपका साउथ अफ्रीकन एक्ट की लाइन पे हो या फॉर स्टेट्स टू अडॉप्ट। ये जो लॉ है इसमें आपको कई सारे प्रिंसिपल्स होंगे डेवोल्यूशन ऑफ पावर्स के, रिस्पॉन्सिबिलिटीज के, फंक्शंस के, है ना, लोकल गवर्नमेंट को लेके और कम्युनिटीज को लेके, जो कि कुछ चीज़ों पे बेस्ड होंगे, जैसे कि local governance, तो प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी मैंने आपको बताया, डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन, मतलब यहाँ पे जो है वो लोकल लेवल तक जो है वो यहाँ पे लोग होंगे जो गवर्न करेंगे अपने अपने एरिया को, मतलब यही होता है ना कि एक सेंट्रलाइज पावर नहीं, पावर का डिस्ट्रीब्यूशन होगा हर एक लेवल पे, ठीक है। Delineation of functions, devolution of real terms, convergence, है ना, सब कुछ मिला जुला के यहाँ पे काम होगा, और सिटीजन सेंट्रिसिटी, मतलब लोगों का किसमें चीज़ में फायदा है उस चीज़ को सबसे पहले ध्यान में रखा जाएगा।
उसके बाद स्टेट फाइनेंस कमीशन की यहाँ पे हम बात करेंगे तो आर्टिकल 243 है ना, इसका जो part 1 है, मतलब इसका आएगा part 1 कॉन्स्टिट्यूशन का, इसको अमेंड करने की ज़रूरत है, इसमें एक फ्रेज डालने की ज़रूरत है एट सच अर्लियर टाइम, ठीक है, फ्रेज क्या डालना है, at such earlier time after the word every fifth year, ठीक है, मतलब हर एक, मतलब यहाँ पे क्या डालना है, एवरी फिफ्थ ईयर के बाद आपको एट सच अर्लियर टाइम, मतलब यहाँ पे एक फ्रेज डालने की ज़रूरत है कि मतलब यहाँ पे टाइम टू टाइम काम एक जो है, अ, जो ज़रूरी है कि मतलब ये नहीं एक बार बना ली, नहीं, टाइम टू टाइम इसको चेंज करके बार बार बनाने की आवश्यकता है। हर एक स्टेट यहाँ पे प्रिस्क्राइब करे एक एक्ट के माध्यम से कि क्या क्वालिफिकेशन होगी उन सारे पर्सन्स की, है ना, जो कि यहाँ पे अपॉइंट करे जाएँगे, जो एलिजिबल होंगे अपॉइंट करने के लिए members of the state financial commission के तौर पे। ये नहीं कि एक बार स्टेट फाइनेंस कमीशन बना दी बना दी, इसको पहली चीज़ तो टाइम टू टाइम बनाना पड़ेगा आपको, ठीक है, पाँच पाँच साल में समझ लो। उसके बाद दूसरी बात कि यहाँ पे कौन मेंबर्स होंगे जो क्वालिफाई होने के लायक होंगे स्टेट फाइनेंस कमीशन में, ठीक है। तीसरी बात कि इंसेंटिव्स वगैरह जो है वो दिए जाएँगे into devolution from the union to the states, ठीक है, यूनियन स्टेट्स को देगा ताकि यहाँ पे, अ, कायदे से जो है डेवोल्यूशन हो from states to the third tier of government, समझे, मतलब यहाँ पे जो ट्रांसफर होगा स्टेट से थर्ड, अ, टीयर ऑफ गवर्नमेंट को, ठीक है। यहाँ पे, अ, जो है आपका एनुअल अकाउंट्स वगैरह भी हों, दूसरे डेटा वगैरह सब एक साथ लाया जाए, है ना, ताकि यहाँ पे स्टेट फाइनेंस, फाइनेंस कमीशन इसको कायदे से यूज़ करे, ठीक है। इसमें नॉर्म्स वगैरह भी हों स्टेट फाइनेंस कमीशन में, जिसमें आपका हो स्टाफिंग कैसे होगी लोकल बॉडीज़ की, वो सब चीज़ें हों। यहाँ पे काफ़ी ज़रूरी है ये बात कि जो ये पूरा मैकेनिज्म है, है ना, इसको कायदे से रखें, है ना, जो क्या कहते हैं, जो रिव्यू, मतलब, which reviews the implementation of all the recommendations of the SFC, ठीक है। मतलब यहाँ पे ज़रूरी है कि मैकेनिज्म, अ, यहाँ पे एक तैयार किया जाए जो यहाँ पे जो भी इम्प्लीमेंटेशन करी गई है रिकमेंडेशंस की एसएफसी के द्वारा, उसको भी देखे, और अगर, अगर ज़रूरत लगती है, है ना, तो फंड्स का जो ट्रांसफ़र है, ठीक है, ये यहाँ पे कंडीशनल बनाया जा सके लोकल बॉडीज़ को, agreeing to implement the recommendations of SFC, ठीक है। मतलब जो भी एसएफसी की बात लोकल बॉडीज मान रही हैं उनको यहाँ पे फंड्स दिए जाएँ उस काम को करने के लिए। उसके बाद capacity building for local, sorry, capacity building for self governance. तो देखिए यहाँ पे क्या है, कैपेसिटी बिल्डिंग को लेके सूटेबल स्कीम्स वगैरह लाई जाएँ स्टेट प्लान के अंदर रूरल और अर्बन डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। केस स्टडी प्रॉपर हो, अच्छी कैसे से अच्छी प्रैक्टिसेस कैसे आप अडॉप्ट करके चीज़ें कर सकते हो, ठीक है। इवैल्यूएशन हो परफॉर्मेंस को लेके, जैसा कि ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटी उस, अ, ऐसी बॉडीज़ हैं उन, उन बेसिस, उनकी, अ, ड्यूटीज़ और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बेसिस पे, ठीक है। और आपका ट्रेनिंग जो हो, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव की जो ट्रेनिंग हो, है ना, रिप्रेजेंटेटिव हो या पर्सोनल हो, उसकी ट्रेनिंग जो हो, ये एक कॉन्टिन्यूइंग एक्टिविटी हो, ये नहीं कि बस एक बार ट्रेनिंग करा दी, नहीं नहीं, टाइम टू टाइम चेंजेस के हिसाब से ट्रेनिंग भी उस हिसाब से दी जा सके।
एक्सपेंडिचर रिक्वायरमेंट ट्रेनिंग को लेके ये यहाँ पे लिया जा सकता है स्टेट फाइनेंस कमीशंस के द्वारा, जब ये रिकमेंडेशंस दे रही होगी, है ना, कि कितना क्या खर्चा आएगा, क्या नहीं खर्चा आएगा। जो एकेडमिक रिसर्च है, है ना, इनका अलग रोल होगा, है ना, ये लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी को बनाने में, institutional capacity for greater public good, ताकि ऐसी स्ट्रेटजी बने जो लंबे वक्त की हो और लंबे वक्त में क्या हो कि फ़ायदा हो पब्लिक को बहुत ज़्यादा। कुछ ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि Indian Council of Social Science Research, यहाँ पे इनको इनकरेज करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि ये यहाँ पे फंड करें थ्योरेटिकल, है ना, और applied and and action research on कई on various aspects of functioning of local bodies. देखिए ये तो इतना नहीं था, खैर एक बहुत सारे एक्सपर्ट और स्पेशलिस्ट जैसे कि आपका इंजीनियर्स हो गए, प्लानर्स हो गए, ये सब एक साथ आए, ठीक है, और ये मेंटेन करे जाएँ बाय लोकल बॉडीज़, और एक कॉमन जो पूल होगा इन सब लोगों का, ये लोकल बॉडीज़ के द्वारा एक्सेप्ट करा जा सके, मतलब ये लोग इसका फ़ायदा उठा सकें जब भी इनकी ज़रूरत हो, ठीक है। तो ऐसे एक्सपर्ट्स वगैरह से ही अपनी राय भी ले सकें, ऐसा कुछ भी बनाना चाहिए। उसके बाद डिसेंट्रलाइज प्लानिंग की बात करते हैं, तो एक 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 पूरी तरह से डेडिकेटेड सेंटर हर एक डिस्ट्रिक्ट में, है ना, ये सेटअप करने की ज़रूरत है ताकि इसमें जो है लोकल बॉडीज़ को प्रॉपर चीज़ें मिल सकें, वो प्लान बढ़िया बना सकें, है ना। एक एक टू वे फ्लो हो इन्फॉर्मेशन का कई सारे लेवल पे गवर्नमेंट के, ये भी काफ़ी ज़रूरी है, है ना, कि मतलब इन्फॉर्मेशन जा भी जा भी सके, आ भी सके प्रॉपर। हर एक स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे अपना मेथड जो है वो डेवलप करे, है ना, लोकल लेवल की प्लानिंग को लेके, और एस सपोर्ट वगैरह प्रोवाइड करे अगर जैसा भी उसको ज़रूरी लगता है, ठीक है, इंस्टीट्यूशन को सपोर्ट प्रोवाइड करे और ताकि वो प्रॉपर डिसेंट्रलाइज प्लानिंग कर सकें, ठीक है। स्टेट जो है यहाँ पे डिज़ाइन कर सकती हैं अपना प्लानिंग कैलेंडर, किस तरह से उनको प्लान करना है, किस तरह से नहीं करना है, वो ये यहाँ पे डिसाइड कर सकती हैं और प्रिस्क्राइब भी कर सकती हैं क्या टाइम लिमिट रहनी चाहिए जिसके भीतर जो है हर एक लोकल बॉडी यहाँ पे अपना प्लान फाइनलाइज कर देगी और इसको हायर लेवल पे, नेक्स्ट लेवल पे भेज देगी, है ना, ताकि यहाँ पे प्रिपरेशन एक कॉम्प्रिहेंसिव प्लान का पूरी डिस्ट्रिक्ट के लिए बन सके। अर्बन डिस्ट्रिक्ट के लिए बताऊँ, जहाँ पे टाउन प्लानिंग फंक्शन जो है वो करे जाते हैं डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ के द्वारा, वहाँ के लिए बताऊँ तो ये सारी अथॉरिटीज़ जो है वो टेक्निकल या फिर प्लानिंग आर्म्स हों और अल्टीमेटली डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की जो है यहाँ पे ये आर्म्स बन के सामने आए। अकाउंटेबिलिटी एंड ट्रांसपेरेंसी को लेके अगर हम कुछ बात करें तो यहाँ पे एक सेपरेट स्टैंडिंग कमेटी होने की ज़रूरत है स्टेट लेजिस्लेचर के लिए, लोकल बॉडीज़ के लिए, और मतलब एक सेपरेट स्टैंडिंग कमेटी हो स्टेट लेजिस्लेचर की, किसके लिए, लोकल बॉडीज़ के लिए, ठीक है। ये कमेटी फंक्शन कर सकती है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के तौर पे, ठीक है। अगर हम हायरार्की की बात करें फंक्शनरीज की, जो कि लोकल बॉडीज के कंट्रोल में है, तो फंक्शंस यहाँ पे दिए जाएँ लोएस्ट अप्रोप्रिएट फंक्शनरी को, मतलब सबसे नीचे वाले को फंक्शंस दिए जाएँ, है ना, ताकि वो सबसे नीचे वाला बंदा क्या होता है, अभी आपने देखा होगा जितनी भी बड़ी-बड़ी कंपनीज होती हैं तो मेन काम कौन करता है, जो फील्ड वर्क कर रहा होता है, जो पब्लिक से सीधा जुड़ रहा होता है। बाकी सब तो एक एक लेवल पे आके इन सबको कंट्रोल ही करते हैं। ऊपर वाला दो को कंट्रोल करेगा, उसके ऊपर वाला चार को कंट्रोल करके बिजनेस निकालेगा, उसके ऊपर वाला दस को कंट्रोल करके बिजनेस निकालेगा, ठीक है। तो ये हायरार्की बनती है। मेन जो फील्ड वर्क करता है, जो सिटीजन से मिलता है, उसी का मेन रोल होता है। तो उन्होंने भी यहाँ यही बात कही है कि यहाँ पे पावर उसी को दे जो बिल्कुल नीचे वाले लेवल पे हो, लोवेस्ट अप्रोप्रिएट फंक्शनरी हो। उसके बाद हर एक लोकल बॉडी यहाँ पे एक इसका इन हाउस मैकेनिज्म होना चाहिए जहाँ पे दुख दर्द दूर हो सके, है ना, और सिटीजन के जो भी दुख दर्द है वो भी दूर हो सके। यहाँ पे ये समझने की काफ़ी ज़रूरत है कि अपनी मर्जी से डिस्क्लोजर जो भी है राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के अंदर दो टू थाउजेंड फाइव के अंदर, है ना, ये आपको should not be confined to the seventeen items provided in, ये जो है वो जो सत्रह आइटम्स हैं जो सेक्शन फोर part 1 के अंदर दिए गए हैं एक्ट के, उसमें नहीं लागू होंगे। बट दूसरे सब्जेक्ट्स जहाँ पे पब्लिक इंटरेस्ट रहता है वहाँ ज़रूर हो सकते हैं, है ना। तो ये इतना मत सोचिए। अब ये वाला देखते हैं, एक सूटेबल मैकेनिज्म होगा, है ना, और जो कि आपका परफॉर्मर्स हैं उस बेसिस जो, जो कि इंडिकेटर हैं, परफॉर्मिंग इंडिकेटर्स हैं, उसके बेसिस पे यहाँ पे हर एक स्टेट अडॉप्ट करे, है ना, कि मतलब कैसा परफॉर्मेंस हुई है, क्या हुई है, क्या नहीं हुई है, ठीक है। और असिस्टेंट जो हो, इन, जो असिस्टेंस हो इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल इवैल्यूएटर्स की, है ना, ये यहाँ पे ली जा सकती है, ठीक है, ऐसे देखने के लिए कि भाई क्या है क्या नहीं, कैसी परफॉर्मेंस रही है। उसके बाद अकाउंटिंग एंड ऑडिट की बात करते हैं। तो जो अकाउंटिंग का सिस्टम है अर्बन लोकल बॉडीज के लिए, जो कि आपका नेशनल म्यूनिसिपल अकाउंट मैनुअल में प्रोवाइड करा गया है, इसको यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट ज़रूर से ज़रूर अपॉइंट करें, सॉरी स्टेट गवर्नमेंट जो है ये इसको बहुत ज़रूर से ज़रूर अडॉप्ट करें। ये यहाँ पे जो है वो इंश्योर कराया जाए कि जो ऑडिट है और जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, ठीक है, और जो पंचायत के फॉर्मेट हैं, इन्हें इस तरीके से बनाओ ताकि ये बहुत ही सिंपल हो, ठीक है, सिंपल हो, ईजी हो, आसानी से समझ आ जा सके, ठीक है, सब कुछ कवर कर रहे हो, है ना, सब कुछ इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव जो कि पीआरआई के हैं, सबको यहाँ पे कवर हो सके, ठीक है। यहाँ पे जो फाइनेंस कमीशन का जो रिलीज है, जो रिलीज है फाइनेंस कमीशन ग्रांट्स का लोकल बॉडीज को, मतलब जो फाइनेंस कमीशन की जो ग्रांट होती है उनका जो रिलीज है लोकल बॉडीज को, ये करा जाए conditional on acceptance of arrangement regarding technical supervision of the C and A G और comptroller and auditor general and over accounts of local bodies.
जो ऑडिट ऑडिट रिपोर्ट्स हो लोकल बॉडीज की, इन्हें यहाँ पे स्टेट लेजिस्लेचर के सामने रखने की आवश्यकता है। एंड ये सारी रिपोर्ट जो हैं इनको डिस्कस भी करना है, इनको डिस्कस भी करना है, एक सेपरेट कमेटी डिस्कस करेगी जो कि स्टेट लेजिस्लेचर की होगी और सेम तरीके से करेगी जैसे कि पब्लिक अकाउंट कमेटी होती है उसी बेसिस पे। अच्छा, जो एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ज़रूरी इन्फॉर्मेशन जो है उसका एक्सेस या फिर रिकॉर्ड्स वगैरह डीएलएफए के, या फिर आपका डेजिग्नेटेड अथॉरिटी ऑडिट को रख करने के लिए, या कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल जो है ये इंश्योर कराया जाए, है ना। कैसे? By incorporating suitable provision in the state laws. कैसे स्टेट लॉज में कुछ जो है प्रोविजंस होनी चाहिए इसके लिए, जो कि स्टेट लॉज जो कि लोकल बॉडीज को गवर्न कर रहे हैं उनमें इनको ले, इसको लेके प्रोविजंस होने की ज़रूरत है, ठीक है। उसके बाद हर एक स्टेट यहाँ पे ये इंश्योर कराए कि जो लोकल बॉडीज़ हैं, है ना, जिन्होंने एक एडिक्वेट कैपेसिटी को जो है, जिन इनके पास अच्छी खासी कैपेसिटी है, है ना, स्टैंडर्ड्स के से मैच करने के लिए, अकाउंटिंग और ऑडिटिंग से मैच करने के लिए, तो यहाँ पे एक इतनी मतलब ऐसा हो कि हम जो है ये कुछ ऐसे प्रॉपर स्टैंडर्ड्स हो अकाउंटिंग के ऑडिटिंग के, ये हर एक लोकल बॉडी के पास ऐसा हो। उसके बाद इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, तो यहाँ पे ये आप इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को जो है यूज़ करा जा सकता है लोकल गवर्नमेंट के द्वारा, अगर सिंप्लीफिकेशन करने में, ट्रांसपेरेंसी को और ज़्यादा बढ़ाने में, अकाउंटेबिलिटी के लिए भी और सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए भी। कैसे? थ्रू सिंगल विंडो, मतलब एक जगह से सारा काम हो जाएगा। क्लियर है? उसके बाद स्पेस टेक्नोलॉजी की अगर हम यहाँ पे बात करें तो देखिए स्पेस टेक्नोलॉजी यहाँ पे आ, मिलनी चाहिए लोकल बॉडीज़ को, ताकि यहाँ पे इंफॉर्मेशन बेस बने, है ना, सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए। लोकल गवर्नमेंट यहाँ पे एक पॉइंट सर्विस सेंटर्स जो है बनेंगी, है ना, और यही मतलब यही मतलब पॉइंट सर्विस सेंटर्स का काम करेंगे कई तरह की वेब बेस्ड सर्विस प्रोवाइड करने के लिए, सैटेलाइट बेस्ड सर्विस प्रोवाइड करने के लिए, है ना। इसमें हालाँकि आपको ज़रूरत पड़ेगी थोड़ा सा लोकल गवर्नमेंट की कैपेसिटी को बढ़ाने में, लेकिन ये काम भी हो सकता है। साइज ऑफ द पंचायत बताते हैं, तो स्टेट्स यहाँ पे बात जो है वो इंश्योर कराएँ कि जितना हो सकेगा उतना ग्राम पंचायत को जो है वो अप्रोप्रिएट साइज का हम करेंगे, है ना, जो उन्हें यहाँ पे यूनिट्स बनाएगा सेल्फ गवर्नमेंट गवर्नमेंट गवर्नेंस की, एंड साथ ही साथ इन्हें प्रॉपर पार्टिसिपेशन करने पे भी जो है वो साथ देगा। ये जो एक्सरसाइज है इसको ज़रूरत है कि ये जो है वो लोकल जियोग्राफिकल और डेमोक्रेटिक कंडीशंस को यहाँ पे अकाउंट में ले। अच्छा, वार्ड सभा की बात करते हैं, काफ़ी ज़रूरी है ये चीज़ कि जहाँ पे भी जहाँ पे भी जो है आ, बहुत बड़ी बड़ी ग्राम पंचायत हो, वहाँ पे स्टेट जो है वो कुछ ऐसे स्टेप्स लें कि वहाँ पे क्या कहते हैं वार्ड सभा को बनाया जा सके, ठीक है, जो कि जो है ऐसी panchayat which will exercise in such panchayat, जो कि यहाँ वार्ड सभा रहेगी ऐसी पंचायत में कई सारी पावर्स और फंक्शंस ग्राम सभा की और ग्राम पंचायत की उनको दे दी जाएगी, ठीक है, वार्ड सभा नाम रखा जाएगा।
फिर personnel management and P R Is, तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस होता है इसका फुल फॉर्म, ठीक है। तो देखिए पंचायत जो है यहाँ पे इनको पावर दिया जाए कि वो पर्सनल को और जो है रिक्रूट कर सकें, है ना, अपॉइंट कर सकें एंड यहाँ पे अपना काम कर सकें, अपनी सर्विस कंडीशन उसके हिसाब से करें, है ना, लॉज के लॉज में रह के सारे काम करें, जैसे स्टैंडर्ड दिया गया है स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा उस हिसाब से काम करें। और इस सिस्टम का जो एवोल्यूशन है, है ना, ये तीन सालों से ज़्यादा ना हो और तब तक के लिए जो है पंचायत जो है वो मतलब ये जो सिस्टम है ये आपका तीन सालों से ऊपर ना जाए तब तक के लिए पंचायत जो है वो आ सकती है एक डेफिनेट पीरियड के लिए staff department agencies central government की डेपुटेशन पे ले सकती हैं। सारी स्टेट्स में जो एक डिटेल रिव्यू है स्टाफिंग पैटर्न का, सिस्टम्स का, जिसमें जीरो बेस्ड अप्रोच होगी पी आर आई स्टाफिंग को, मतलब आपका पंचायती राज इंस्टीट्यूशन की स्टाफिंग को ये ली जाएगी अगले एक साल के लिए, ताकि जो पॉलिसी है पंचायती राज इंस्टीट्यूशन की ओनरशिप ऑफ स्टाफ की, ठीक है, ये इम्प्लीमेंट हो सके, है ना। जिला परिषद पर्टिकुलरली ये आपके इसमें साथ देंगे। उसके P R I and state government की बात करते हैं तो जो प्रोविजंस हैं कुछ स्टेट एक्ट्स में अप्रूवल को लेके, बजट के अप्रूवल को लेके पंचायती राज के, है ना, बाय द हायर टीयर या एनी अदर स्टेट अथॉरिटी, ये अबॉलिश करना चाहिए, ठीक है। मतलब जो प्रोविजन दी गई हैं कुछ स्टेट एक्ट्स में अप्रूवल को लेके बजट के पंचायती राज के कि बाय द हायर टीयर या फिर एनी अदर स्टेट अथॉरिटी, ये यहाँ पे जो है सीधा अबॉलिश करने की ज़रूरत है। हर एक इलेक्शन इन्फ्रिंजमेंट के लिए दूसरे इलेक्शन रिलेटेड कंप्लेन अगर कोई आई है, कोई दिक्कत हुई है, ठीक है, इलेक्शन के के रिलेशन में, तो अथॉरिटी यहाँ पे इन्वेस्टिगेट करेगी, है ना, और ये इलेक्शन स्टेट इलेक्शन कमीशन होगी जो रिकमेंडेशंस गवर्नर को उसके बाद देगी। सारे केसेस में डिसएग्रीमेंट हुआ है अगर रिकमेंडेशन के साथ में, ठीक है, अगर किसी लोकायुक्त या फिर लोकल ऑम्बड्समैन ने जो है मतलब समझिए यहाँ पे, in all cases of disagreement with the recommendations made by the local ombudsman या फिर Lokayukta, the reason will need to be place in the public domain. मतलब कोई भी डिसएग्रीमेंट हुआ है तो जो आपका लोकल ऑम्बड्समैन है या लोकायुक्त है उसकी रिकमेंडेशंस के बाद ये जो रीजंस हैं ये रखे जाएंगे पब्लिक डोमेन में। पोजीशन ऑफ परास्टतल्स, तो ये जो परास्टतल्स हैं ये इनको अलाउ नहीं करा जाएगा to undermine the authority of the PRI.
तो जिनको ये परस, ततल का मतलब नहीं पता उनको बता दूँ कि ये ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, इंडस्ट्री होती है जो जिसके पास कुछ पॉलिटिकल अथॉरिटी होती है और वो स्टेट को डायरेक्टली जो है वो सर्व कर रही होती है। तो इनको यहाँ पे मना किया गया है रिकमेंडेशन में कि इनको अलाउ नहीं करना चाहिए कि ये अथॉरिटी को कम करें पीआरआईज की, ठीक है। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ सोसाइटी इसको यहाँ पे और एफएफडीए को यहाँ पे रिस्ट्रक्चर करने की ज़रूरत है ताकि यहाँ पे जो है वो ऑर्गेनिक रिलेशनशिप बन सके पीआरआईज के बीच में। कम्युनिटी लेवल बॉडीज को क्रिएट करने की ज़रूरत यहाँ पे मना करा गया है कि इनको क्रिएट नहीं करा जाना चाहिए by decisions taking at higher level, है ना। मतलब कम्युनिटी लेवल जो बॉडी है should not be created by decisions taken at higher level. अगर यहाँ पे ज़रूरी है तो इनिशिएटिव जो भी है इनके क्रिएशन के लिए, जो भी बनाने के लिए इनके इनको बनाने के लिए जो इनिशिएटिव है ये आपका मतलब नीचे वाले लोग करें और ये अकाउंटेबल हो पीआरआईज को भी, ठीक है। ऐसा नहीं है एक बड़े लेवल ने जो है यहाँ बना दिया उसके छोटे वाले के ऊपर थोप दिया। एक्टिविटी मैपिंग की बात करें तो यूनियन गवर्नमेंट को यहाँ पे ज़रूरत है कि एक सेम एक्शन ले with regard to central sponsored scheme, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे ये भी ज़रूरत है। उसके बाद Devolving regulatory functions to the panchayat. देखिए रेगुलेटरी फंक्शंस जो हैं वो जो परफॉर्म करे जाते हैं पंचायत के द्वारा, इसको जाना समझा जाए और कॉन्टिन्यूस बेसिस पे जो है वो ट्रांसफर करी जाए, है ना, मतलब लोअर लेवल पे पावर दी जाए, जो भी फंक्शंस हैं उस हिसाब से उनको चीज़ें प्रोवाइड करी जाए। फिर resource generation by the panchayat, तो जो सारे कॉमन प्रॉपर्टी रिसोर्सेज हैं जो कि विलेज पंचायत के पास हैं, इन्हें इन्हें कायदे से जाना जाए, है ना, इनकी लिस्टिंग करी जाए, इनको प्रोडक्टिव जो है बनाया जाए रेवेन्यू जनरेशन के लिए। स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे लॉ के माध्यम से अपना जो टैक्स का जो डोमेन है पंचायत का, इसे और फैलाए, एक्सपैंड करे और साइमल्टेनियसली ये बनाए, ये काफ़ी ऑब्लिगेटरी बने पंचायत के लिए कि ये भी टैक्सेस लगाएँ, है ना, इस टैक्स डोमेन के हिसाब से, है ना, इस टैक्स डोमेन में ही जो एक्सपैंडेड टैक्स डोमेन है, ठीक है, इसमें आपका ये हो कि रजिस्ट्रेशन क्या मतलब पैसे वगैरह लगे, अगर आप कैटल का रजिस्ट्रेशन कराने गए हो, रेस्टोरेंट का, बड़ी बड़ी शॉप्स का, होटल का, साइबर कैफे का, या फिर टूरिस्ट या फिर बसेस वगैरह का कराने गए हो, तो जो रोल हो स्टेट गवर्नमेंट का ये लिमिटेड हो, है ना, रेट प्रोवाइड करने में इन सारे टैक्सेस का और ये फीस वगैरह जो लिवाई होती है उसका। इनोवेटिव स्टेप्स लिए जाएँ स्टेट्स और पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के द्वारा रिसोर्सेज को लेके, है ना, और ये यहाँ पे must be rewarded by linking central finance commission and state finance commission grant to such measures, ठीक है। कैसे कि अगर जो जो लोग जो है वो अच्छा अच्छा करते हैं इनको यहाँ पे ऐसे आपको क्या करना है, इनोवेटिव मेजर्स आप ले सकते हो। कैसे? कि स्टेट फाइनेंस कमीशन और सेंट्रल फाइनेंस कमीशन की जो रिवॉर्ड है वगैरह इनको इसमें लिंक करने की ज़रूरत है। स्टेट रिवॉर्ड करी जा सकती हैं अगर उन्होंने बढ़िया जो है परफॉर्म करा है उनके पी आर आईज ने, है ना, स्पेशल इंसेंटिव्स के माध्यम से, है ना। मतलब <clears throat> I am sorry I am sorry ये लाइन थोड़ी गलत समझा दी मैंने, सॉरी। स्टेट जो है वो अपने पी आर आईज को जो इन्होंने बढ़िया परफॉर्म करा है उनको रिवॉर्ड भी कर सकती हैं स्पेशल इंसेंटिव देके, ठीक है, ये सही है। अच्छा, transfer of fund to the panchayat. तो देखो स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे अपने रूल्स वगैरह को चेंज करें फाइनेंशियल बिजनेस के, है ना, और इसमें सिस्टम डालें सेपरेट स्टेट और डिस्ट्रिक्ट सेक्टर बजट का, और बाद में ये मतलब बाद में ये इंडिकेट करे डिस्ट्रिक्ट वाइज एलोकेशन, है ना, जैसे डिस्ट्रिक्ट हो उस हिसाब से पैसा दिया जाए। और यहाँ पे एक सेपरेट पंचायत सेक्टर लाइन भी हो स्टेट बजट में। स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे यूज़ जो है वो करे, अच्छे से सॉफ्टवेयर का यूज़ करे on fund transfer to panchayat, जो कि प्रिपेयर करा जाएगा union Panchayati Raj ministry for speedy transfer of funds के माध्यम से। Panchayati Raj institutions and access to credit, तो आगे और भाई ज़रूरत होती है इंफ्रास्ट्रक्चर नीड के लिए पंचायत यहाँ पे इनको इनकरेज करा जाए कि भैया तुम पैसे बैंक से लो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से उधार लो। जो रोल होगा ऐसे स्टेट गवर्नमेंट का, ये यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रहेगा, ये कन्फाइंड रहेगा only to fixing the limits of borrowing, ठीक है। मतलब जो स्टेट गवर्नमेंट का काम है वो सिर्फ और सिर्फ फिक्स करेगा कि इतना पैसा ले सकते हो। लोकल एरिया डेवलपमेंट स्कीम की बात करते हैं तो देखिए जो जो फंड्स का फ्लो है पब्लिक डेवलपमेंट स्कीम्स के लिए रूरल एरियाज में, ये पूरी तरह से जो है वो जो है पंचायती राज पंचायत से होकर जाए। Local area development authority, regional development board और दूसरे ऑर्गेनाइजेशन इनके एक जैसे फंक्शंस हैं, है ना, ये इमीडिएटली जो है इनको लाएं, अपने फंक्शन को काम में लेकर आएँ और ट्रांसफ़र एंड असिस्ट जो and asset transfer to appropriate level to panchayat, जैसे कि रिकमेंड करा है कमीशन ने अपनी रिपोर्ट पे ऑन एथिक्स इन गवर्नेंस, जो कि मैंने पढ़ा दी है, आप जाके इसको देख सकते हैं। तो कमीशन जो है रीइंटरेट करती है कि जो स्कीम है एमपी एलएडी की और एमएलए एलएडी की, ये अबॉलिश कर दी जाए। तो देखिए दोनों का फुल फॉर्म ये होता है, member of parliament local area development and member of legislative assembly local area development, ठीक है। तो ये दोनों स्कीम जो है इनको अबॉलिश कर देना चाहिए, है ना, ये तो बताया ही गया था एथिक्स एंड गवर्नेंस की रिपोर्ट में। उसके बाद रूरल डेवलपमेंट के टॉपिक पे आते हैं। तो कमीशन जब While endorsing the views of the expert group on planning at the grass root level as given at annexure four part two to this report, ये तो दिया हुआ है, खैर इस जगह पे दिया हुआ है ये। ये बात ये रिकमेंड करती है कि यहाँ पे एक टेरिटोरियल, जुरिडिक्शनल और फंक्शनल कन्वर्जेंस होना चाहिए, ठीक है, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए। जो मिनिस्ट्री जो कि सैंक्शन कर रही है प्रोग्राम को, ये यहाँ पे ये इशू करे, सिर्फ और सिर्फ एक अच्छी ब्रॉड गाइडलाइंस जो है वो इशू करे, है ना। और जो स्कोप होगा इम्प्लीमेंट करने का और इम्प्लीमेंट कैसे करना है, कि कितना जो है फ्लेक्स फ्लेक्सिबल होगा या जो भी होगा, ये सब जो है कि जितना भी लोकल लेवल की जो इंपॉर्टेंस के हिसाब से जितना भी जो है वो इम्प्लीमेंट कैसे करना है कैसे नहीं करना है, ठीक है, इसमें इन्वॉल्वमेंट प्रॉपर पंचायत का होना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि भाई ये भी बात ज़रूरी है ना कि पंच पंचायत को ज़्यादा पता होगा लोकल लेवल के बारे में, है ना, तो इनका इसमें इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा ज़रूरी है। सारे जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम है ये प्रॉपरली जो है इसमें गोल क्या है क्या नहीं है बताना है कि हमारा एम क्या है, है ना। और यहाँ पे एक ऐसा मैकेनिज्म भी हो जो कि सोशियो इकोनॉमिक इम्पैक्ट जो है वो एक्सेस कर सके, है ना, एक एक टाइम के भीतर। और एन एस एस ओ है ना, ये सूटेबली मजबूत हो सकता है और टास्क को असाइन कर सकता है। उसके बाद इंफॉर्मेशन एडुकेशन और कम्युनिकेशन की बात करते हैं, आई ई सी। तो एक मल्टी प्रॉन्ग्ड अप्रोच है ना, कई सारे मोड्स को यूज करके कम्युनिकेशन के, जैसे कि print media, visual media, electronic media, folk art, plays वगैरह, है ना, इन सबको, इन सबकी जो है वो एक मल्टी प्रोलॉन्ग्ड अप्रोच को लेंगे हम, है ना, इसको अडॉप्ट करने की ज़रूरत है ताकि हम इंफॉर्मेशन निकालें, अवेयरनेस फैलाएं और पंचायती राज को लेके अवेयरनेस लोगों में पहुंचाएं, है ना। यहाँ पे इंश्योर करने की ज़रूरत है कि यहाँ पे जो है वो एक कन्वर्जेंस हो, है ना, अपनी अप्रोच में सब एक साथ मतलब आए प्रॉपर, ताकि यहाँ पे मैक्सिमम लोगों तक हम पहुँच सकें, ठीक है। अब जो यूनियन मिनिस्ट्री है इंफॉर्मेशन को लेके और ब्रॉडकास्टिंग को लेके, ये यहाँ पे क्या करे, यहाँ पे ये आ, अपना मैकेनिज्म जो है वो प्रोवाइड करे, है ना, कंसल्टेशन हो इसमें यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की। उसके बाद जो मिनिस्ट्री है रूरल डेवलपमेंट को लेके और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर जो है और दूसरे कुछ कंसर्न मिनिस्ट्रीज हैं, है ना, फॉर इफेक्ट, ताकि ये सारी की सारी मिलके इस एक्टिविटी को प्रॉपर इम्प्लीमेंट करें, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे role of panchayat and delivery of services, ठीक है। तब इसमें क्या है कि eleventh schedule of the constitution के हिसाब से, इलेवेंथ शेड्यूल मैंने बताया था क्या है, power, authority and responsibilities of panchayat, ठीक है। उसके टर्म्स के हिसाब से लोकल लेवल एक्टिविटीज जो हैं एलिमेंट्री एजुकेशन की, preventive and promotive health care, water supply, sanitation, environmental improvement, है ना, और न्यूट्रिशन वगैरह, इन सबको तुरंत का तुरंत ट्रांसफर कर देना चाहिए पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के एक अप्रोप्रिएट लेवल पे, मतलब जिस जो जिस लेवल पे चीज़ हो रही है, जो ज़रूरी टीयर है उस पर ट्रांसफ़र कर देना चाहिए इन सारे चीज़ों को।
स्टेट गवर्नमेंट, यहाँ पे इनको ज़रूरत है कि एक सर्विस डिलीवरी पॉलिसी को ये बनाए, है ना, जिसमें आपका पूरा प्रॉपर फ्रेमवर्क हो, जिसके अंदर हर एक डिपार्टमेंट जो है उसकी डिटेल गाइडलाइन हो, है ना, कि कैसे वो सिल्वर सर्विस डिलीवरी प्लान को जो है वो बनाएगा। Resource centric at the village level, तो ये सारे रिसोर्स सेंटर्स जो हैं इनको यहाँ पे यूज़ करा जाएगा प्रॉपर, ताकि डॉक्यूमेंट वगैरह जो है वो लोकल ट्रेडिशनल नॉलेज और हेरिटेज के प्रॉपर हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन हो। कुछ कदम उठाए जाएं ताकि यहाँ पे सेटअप हो इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का और space technology enabled resource centre का, कहाँ पे, विलेज और इंटरमीडिएट पंचायत लेवल पे, ठीक है, लोकल रिसोर्स के लिए, सॉरी लोकल रिसोर्स मैपिंग के लिए, जनरेशन के लिए, लोकल इंफॉर्मेशन बेस के, ठीक है, मतलब जो है लोकली हमें इंफॉर्मेशन मिलेगी, प्लस मैपिंग रहेगी कहाँ क्या है क्या नहीं। फिर local government in the fifth schedule area, तो देखिए यूनियन और स्टेट लेजिस्लेचर जो है, जो कि यहाँ पे जिसमें जो है प्रोविजंस हैं पीसा की, ये इमीडिएटली मॉडिफाई करने की ज़रूरत है ताकि इनको जो है वो इस एक्ट में प्रॉपर लाएं इंपॉर्टेंस के तौर पे। अगर कोई भी स्टेट जो है नहीं चाहती है, मतलब कोई भी स्टेट नहीं चाहती है इम्प्लीमेंट करना प्रोविजन को पीसा की, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये जो है वो इशू कर सकती है स्पेसिफिक डायरेक्शन इनको, है ना, पावर के हिसाब से, ये जैसे कि दिया गया है इस प्रोविजन में, है ना, पार्ट ए में फिफ्थ शेड्यूल के, उस हिसाब से हम उनको कुछ चीज़ें और दे सकते हैं। इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन ऑफ पीसा क्या है, तो रेगुलर एनुअल रिपोर्ट गवर्नर से हर एक स्टेट के, जैसे कि आपका फिफ्थ शेड्यूल में है, पार्ट ए के सब पार्ट थ्री में है कॉन्स्टिट्यूशन के, ये इसको इंपॉर्टेंस देने की ज़रूरत है। ऐसी रिपोर्ट जो है इनको पब्लिश करना चाहिए, तुरंत पब्लिश करना चाहिए और पब्लिक डोमेन में रखने की भी आवश्यकता है। ये बात इंश्योर कराने के लिए कि जो औरतें हैं जो कि मार्जिनलाइज नहीं हैं, है ना, तो मतलब in order to ensure that women are not, sorry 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 I am sorry sorry I am so sorry, ये थोड़ा सा पॉइंट गलत मैंने बोल दिया, है ना। ये बात इंश्योर कराने के लिए that women are not marginalise in meetings of Gram Sabha, ठीक है, कि औरतें जो है वो मार्जिनलाइज नहीं है ग्राम सभा की मीटिंग्स में। यहाँ पे जो है एक प्रोविजन हो पीसा रूल्स में और गाइडलाइंस में कि जो कोरम होगा ग्राम सभा का, जो ग्राम सभा का जो कोरम होगा, है ना, ग्राम सभा की मीटिंग का, ये तभी एक्सेप्ट होगा जब यहाँ पे acceptable only when out of the member present at least thirty percent are women, ठीक है। अब ये इन्होंने कह दिया कोई कोरम, कोई भी, कोई भी हाउस को स्टार्ट करने के लिए कोरम की जरूरत पड़ती है ना, जैसे मान लो वन टेंथ या वन इलेवेंथ मेंबर होना जरूरी है, ठीक है। तो सीधी सीधी बात है कि अगर पीसा के रूल में बात डाल देनी चाहिए पैसा एक्ट में कि अगर कोई भी मीटिंग का कोरम डिसाइड कर रहे हो, ठीक है, तो ग्रा, ग्राम सभा की मीटिंग का अगर आप कोरम डिसाइड कर रहे हो तो ये तब तक के लिए एक्सेप्टेबल नहीं होगा जब तक के लिए एटलीस्ट थर्टी परसेंट वहाँ पे औरतें प्रेजेंट नहीं होंगी, ठीक है।
उसके बाद effective implementation of tribal sub plan, ठीक है, टीएसपी। तो देखिए ये बात ध्यान में रख के जो एडिक्वेंसी है, पुराने एफर्ट जो लिए गए हैं, स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे क्या करे, स्टेट गवर्नमेंट अभी यहाँ पे फॉर्म करे स्पेशल प्लानिंग यूनिट, ठीक है, जिसमें आपका प्रोफेशनल्स हों, टेक्निकली क्वालिफाइड लोग भी हों, और ये सब बनाए ट्राइबल सब प्लान, ठीक है। एक सर्टेन पोर्शन जो कि एलोकेशन का है ट्राइबल सब प्लान के अंदर ये करा जाए, ठीक है, जो नॉन लैप्सेबल हो, लैप्स ना हो, है ना, ऐसे पैटर्न पे हो, और non lapsable central pool of resources create करा जाए नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के लिए। एक स्पेशल सेल भी सेटअप करा जाए मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के द्वारा, ताकि जो एक्सपेंडिचर इस फंड का हो रहा है वो कायदे से मॉनिटर करा जाए, है ना, पैसा फालतू में इधर उधर बर्बाद ना हो। अर्बनाइजेशन एंड ग्रोथ की बात करें तो एक नया नेशनल कमीशन ऑन अर्बनाइजेशन को कॉन्स्टिट्यूट करने की ज़रूरत है गवर्नमेंट के द्वारा, जो कि यहाँ पे मेजर्स सजेस्ट करेगी कि कैसे तुम मेजर्स लो ताकि तुम जो रैपिड अर्बनाइजेशन हो रहा है उससे डील करो, इसमें आपका लार्ज सिटीज़ वगैरह है ना आती हैं, एंड ज़्यादा ज़्यादा बैलेंस और एफिशिएंट अर्बनाइजेशन हो हमारे भारत में। तो देखिए अभी तो ये बहुत बड़ा हो जाता है, इसलिए ये मैंने दो पार्ट में लाना है। तो अभी वाला अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा अपने चैनल को। अपने प्यारे व्यूज़ मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी Facebook पे भी देख सकते हैं आप, जानते हैं यहाँ पे ट्विटर, इंस्टाग्राम, TELEGRAM कहीं भी फॉलो करना हो तो ये Facebook लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप चाहिए तो फॉलो कर लीजिए। Thank you so much for discussion, have a wonderful day ahead, take care.